Okay so hello everyone, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HDFC bank के बारे में एंड आपको देख करके पता चल भी गया होगा थंबनेल देख करके। तो HDFC bank में आज अच्छी खासी गिरावट देखने मिली, लगभग साढ़े आठ परसेंट की गिरावट, जिसमें लगभग छः परसेंट से भी ऊपर आप कह सकते हो गैप डाउन था इसके आसपास, छः परसेंट के आसपास। एंड देन उसके बाद ड्यूरिंग मार्केट ऊपर नीचे एंड देन लास्ट में एक तरफा ये नीचे ही जाता रहा और साढ़े आठ percent, eight point four four percent पे आके क्लोज हुआ। सवाल ये आता है कि ठीक है, जो हो गया सो हो गया, अब क्या करना चाहिए? अगर मेरे पास होल्डिंग है तो क्या करना चाहिए, अगर मुझे एंटर करना है तो क्या करना चाहिए, एग्जिट करना है नहीं करना है, जो भी मैं खुद अपने प्लान में, अपना प्लान मैंने क्या बनाया हुआ है वो मैं आपको बताऊंगा। मेरा जो अपना प्लान है वो आप, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इस वीडियो में किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन मैं नहीं देने वाला हूँ, इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको ये रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि आप ये करो वो करो, आपकी अपनी इच्छा, अगर आपको बाई करना है बाई करो, अगर आपको सेल करना है सेल करो, अगर आपको होल्ड करना है होल्ड करो। और आ, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया जा रहा है। इसके साथ ही लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस करके डेफिनेटली ऑल पे सेट कर देना। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम HDFC bank के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग 8.47 यहाँ पे दिखा रहा है और यहाँ पे 8.44 परसेंट। अगर आप देखोगे तो HDFC bank यहाँ पे था, गिर करके जो है यहाँ पे आ चुका है। ओके, और इस बीच में क्या-क्या ब्रेक हो चुका है, इस बीच में हमारा जो 50 डेज़ का मूविंग एवरेज था ये भी हमारा ब्रेक हो चुका है एंड जो 200 डेज़ का हमारा मूविंग एवरेज था ये भी हमारा ब्रेक हो चुका है। तो अब सवाल ये आता है कि क्या यहाँ पे ये सचमुच एक अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि ऐसा ही कुछ हमें देखने मिला था पॉलीकैब में। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इसके भी ऊपर वीडियो बनाया था पॉलीकैब के ऊपर एंड सेम ही चीज़ हमें जो है HDFC bank में देखने मिल रहा है। सेम चीज़ मतलब ये नहीं कह रहा हूँ कि रीज़न सेम है, रीज़न डिफरेंट है, उसमें जो है कुछ टैक्स इवेशन का रीज़न था, इसमें कुछ और रीज़न है। खैर, लेकिन जो गिरावट है मैं वो कह रहा हूँ, उसमें भी यहाँ पे हमें ten percent gap down then और ट्वेंटी परसेंट नीचे गिरता हुआ देखने मिला था। इसमें भी हमें लगभग साढ़े आठ परसेंट का गैप डाउन देखने मिला है। HDFC bank में साढ़े आठ परसेंट बहुत ज़्यादा होता है, एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप वाइप आउट हो गया, बहुत सारा पैसा वाइप आउट हो गया, बहुत सारे इन्वेस्टर्स का जो प्रॉफिट में भी होगा जिनका वो भी लॉस में कन्वर्ट हो चुका होगा अभी HDFC bank, क्योंकि साढ़े आठ परसेंट कम बिल्कुल भी नहीं होता है। और वॉल्यूम्स अगर आप देखोगे बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है, कितना का वॉल्यूम है, 85 मिलियन, यहाँ पे आप देख सकते हो 85 मिलियन का वॉल्यूम है, मतलब यहाँ पे साढ़े आठ करोड़ का यहाँ पे वॉल्यूम है। ओके, अब आते हैं मेन बातचीत पे, टू द पॉइंट बातचीत पे। यहाँ पे अगर आप देखोगे ये एक लेवल मैंने ड्रॉ किया हुआ है, ये एक्चुअली क्या है, ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। यहाँ पे अगर आप पीछे जाकर के देखोगे चार्ट में तो आपको पता चलेगा कि जब भी स्टॉक इस रेंज में आता है हमेशा थोड़ा ऊपर नीचे करता ही है। अगर आप यहाँ पे देखोगे, देखो सपोर्ट आया, यहाँ पे सपोर्ट आया, उसके बाद यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस देखने मिला इस जगह पे, और उसके बाद अगर आप और पीछे जाओगे तो आपको फिर से यहाँ पे जो है देख सकते हो सपोर्ट सपोर्ट और उसके बाद यहाँ भी एक छोटा सा सपोर्ट, इधर भी जो है आपको इसी रेंज के आसपास जो है सपोर्ट देखने मिल रहा है। अगर आप और पीछे जाओगे तो यहाँ पे फिर आपको रेजिस्टेंस दिखना स्टार्ट हो जाएगा, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है जो पहले रेजिस्टेंस था, लेकिन उसके बाद जो है ये सपोर्ट बना एंड उसके बाद फिर रेजिस्टेंस बना एंड अभी जो है ये फिर से सपोर्ट बन सकता है। यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इसको यहाँ से एक सपोर्ट मिले एंड इसके आगे गिरावट होने के चांसेस मुझे काफ़ी कम लगते हैं। समझना इस चीज़ को, इसके आगे गिरावट होने के चांसेस मुझे काफ़ी कम लगते हैं। यहाँ पे मैं ऐसा नहीं कह रहा स्टॉक में बहुत ज़्यादा मोमेंटम आ जाएगा क्योंकि ये सपोर्ट पे है, मुझे लगता है यहाँ पे मोमेंटम भी जो है वो भी यहाँ पे ख़त्म होने वाला है। जो भी यहाँ पे मोमेंटम आया था वो मोमेंटम यहाँ पे मुझे कुछ हद तक ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है 200 डेज़ का मूविंग एवरेज एंड 50 डेज़ का मूविंग एवरेज दोनों ही जो है ब्रेक हो चुका है। अगर आप और पहले जाओगे तो एक बार और ऐसा सिनेरियो आया था जिसमें HDFC bank gap down था, उसमें जो है लगभग 6% था, आप यहाँ पे देख सकते हो। इस टाइम की मैं बात कर रहा हूँ। तो उसके बाद अगर आप देखोगे थोड़ा ऊपर गया, फिर बहुत नीचे गया, नीचे जाने के बाद जो है यहाँ पे काफ़ी दिनों के बाद हमें मोमेंटम देखने मिला था। और अभी जो है गैप डाउन हुआ है, अभी भी कुछ वैसा ही सिनेरियो है। मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा मोमेंटम देखने नहीं मिलेगा। हो सकता है कल को स्टॉक ऊपर जाए, उसके बाद स्टॉक थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन करने लग जाएगा एंड उसके बाद हो सकता है कि एक ब्रेकआउट दे, ब्रेकआउट देने के बाद थोड़ा ऊपर जाए, 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को ये ब्रेकआउट दे, उसके बाद मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। और ओवरऑल अगर मैं बोलूँ, ओवरऑल अगर मैं इसको कंक्लूड करूँ, तीन बातें मैं आपको बोलूँगा। सबसे पहला कि इसके नीचे के मैंने लेवल्स एंड ऊपर के लेवल्स को बना दिया है, ठीक है। तो आपको जो है अपने कन्वीनियंस के लिए आप इन लेवल्स को देख सकते हो और अपने चार्ट्स पे भी अपने तरह से, अपने से खुद से इन लेवल्स को ड्रॉ कर सकते हो। सबसे पहली बात कि यहाँ पे इससे आगे गिरावट होने के चांसेस मुझे ना के बराबर लगते हैं, ठीक है। मैं कोई फॉरवर्ड लुकिंग स्टेटमेंट नहीं दे रहा हूँ यहाँ पे, मेरे हिसाब से इसके आगे गिरावट नहीं होनी चाहिए। अब क्या होगा वो कल ही देखने मिलेगा। दूसरी बात, यहाँ से मोमेंटम आने के चांसेस भी मुझे कम लगते हैं। दैट मीन्स कि यहाँ पे स्विंग या पोजिशनल ट्रेड का कोई भी मुझे जो है अपॉर्चुनिटी नहीं दिखता है, ठीक है। लॉन्ग टर्म के लिए ऑब्वियसली यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी मुझे लगता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए जो है HDFC bank बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म तो मेरे हिसाब से नहीं करेगा, लेकिन फिर भी ठीक है, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर आपको HDFC bank safe लगता है तो डेफिनेटली आपको सही लगता है HDFC bank is safe. HDFC bank कभी ज़ीरो नहीं होने वाला, लेकिन आने वाले टाइम में मुझे लगता है कि HDFC bank से ज़्यादा कुछ और स्मॉल कैप्स, स्मॉल कैप्स को मैं अलग कर दूं अगर, तो कुछ और large caps, in fact Nifty fifty के ही स्टॉक्स है जो HDFC bank को बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म करेंगे, थोड़ा मोरा नहीं बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म करेंगे मुझे ऐसा लगता है। तो ठीक है, अगर आ, मेरी मानोगे तो मैं एक रिस्की इन्वेस्टर हूँ, तो अगर किसी को बहुत ही सेफ जाना है तो मुझे लगता है मेरे हिसाब से फिर उसे HDFC bank में जाना चाहिए। और अगर किसी को रिस्क लेना है, थोड़ा बहुत भी रिस्क लेना है, तो मुझे लगता है मेरे हिसाब से मैं उस केस में, क्योंकि मैं रिस्क लूँगा तो उस केस में मैं, मैं तो HDFC bank को इग्नोर करूँगा एंड इस फॉल में मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। ये मेरा पर्सनल अपना जो मैं कर रहा हूँ वो चीज़ है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है। ओवरऑल सिंपल है, अगर आपको बहुत ही सेफ, बहुत ही सेफ अगर आपको चाहिए कि मेरे जो पैसे हैं वो डूबे ही ना, तो आप इसमें जो है जा सकते हो। और अगर आपको रिटर्न्स कम चाहिए थोड़े से कि चलो यार ना के बराबर आ, मतलब थोड़े बहुत रिटर्न्स भी मिल जाए तो काफ़ी है, निफ्टी को बीट करते तो काफ़ी है, उस केस में जो है फिर भी आप HDFC bank को देख सकते हो। बाकी मुझे कुछ खास नहीं लगता है क्योंकि इसमें शॉर्ट टर्म में भी कोई मोमेंटम नहीं होगा, लॉन्ग टर्म में भी कुछ खास मोमेंटम नहीं होने वाला है। अगर आप चार्ट को थोड़ा जूम आउट करके देखोगे तो आपको पता चलेगा चार्ट जो है एक ही जगह पे फंसा हुआ है काफ़ी दिन से, कोई मोमेंटम नहीं है, स्टॉक्स कहाँ के कहाँ पहुँच गए, लेकिन ये उसी रेंज में फंसा हुआ 2021 के बाद से रुका हुआ फंसा हुआ आप अगर देखोगे तो। और इसी वजह से मैं एक तरह से ये भी कह रहा हूँ कि इसमें जो है मोमेंटम की बहुत कमी है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए भी इसको देख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि स्टॉक नीचे चला जाएगा, लेकिन ये स्टॉक ऊपर भी नहीं जाएगा और बहुत धीरे धीरे जाएगा। ये अगेन मेरा पर्सनल ओपिनियन है। एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। जो भी बात मैंने बोला है वो मैं खुद जो सोचता हूँ, मेरा जो ओपिनियन है वो मैंने आपसे शेयर किया है। किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है। प्रॉपर रिसर्च के बाद, फिनेंशियल एडवाइज़र से पूछने के बाद ही आप कुछ करना। एंड जहाँ तक बात रही एग्जिट की, तो यहाँ पे जो है इस मोमेंट पे मुझे लगता है कि आपको अपने हिसाब से सोचना चाहिए कि आपको रिटर्न्स कितने चाहिए और रिस्क आपको कितना लेना है, उस हिसाब से एग्जिट करना चाहिए। और एक कहावत ये भी है कि समय से पहले अगर आप एग्जिट कर पाते हो तो ठीक है, समय के बाद एग्जिट करके कोई फ़ायदा नहीं होता है। ये भी चीज़ आप थोड़ा इस पर सोचना, ठीक है, कि मैंने क्या बोला। और फॉल आ चुका है तो फॉल आने के बाद एग्जिट करके कोई फ़ायदा नहीं होता है। फॉल आने से पहले अगर आपको यहाँ पता रहता और आप एग्जिट कर जाते तो यहाँ पे कुछ ना कुछ मैं कह सकता हूँ फ़ायदा होता, लेकिन यहाँ पे एग्जिट करके जहाँ से स्टॉक आगे गिरेगा ही नहीं वहाँ पे एग्जिट करके मुझे नहीं लगता कुछ फ़ायदा है। बाकी अगेन नो रिकमेंडेशन। एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Bye bye and thanks for watching.